और उस बीच एक अहम जानकारी, दिल्ली के जहांगीरपुरी में महिला की हत्या कर दी गई। आरोपी ने घर में घुसकर महिला को गोली मार दी। ये जहांगीरपुरी से खबर है। दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके में महिला की गोली मारकर हत्या कर दी गई। पुलिस के मुताबिक दूसरे धर्म से संबंध रखने वाले आरोपी का मृतक महिला की बेटी के साथ अफेयर था। महिला इसका विरोध करती थी, इसलिए आरोपी ने घर में घुसकर उसे गोली मार दी। घायल अवस्था में परिजन महिला को बाबू जगजीवन राम अस्पताल लेकर गए, लेकिन डॉक्टर्स ने वहां महिला को मृत घोषित कर दिया। आरोपी ने हत्याकांड से पहले व्हाट्सएप स्टेटस में पिस्टल चलाने का वीडियो भी लगाया था, जो सूचना मिल रही है, और वीडियो में वो पिस्टल को कॉक करते हुए दिखाई दे रहा था। इसके अलावा एक और स्टेटस में उसने एक दूसरा वीडियो लगाया जिसमें पिस्टल के साथ कारतूस भी दिखाई दे रहे थे। परिवार वालों ने पुलिस को शिकायत में बताया कि आरोपी अपने साथी के साथ घर पर आया, इसके बाद उन्होंने महिला को गोली मारी। परिवार वालों ने पुलिस को शिकायत में कहा कि महिला की बेटी के साथ आरोपी छेड़छाड़ करता था। तो ये जानकारी इस वक्त दिल्ली के जहांगीरपुर इलाके से, दिल्ली के जहांगीरपुर इलाके में घर में घुसकर महिला की गोली मारकर हत्या कर दी गई। आरोपी का बेटी के साथ अफेयर था, जो अभी तक प्राथमिक तौर पर जानकारी मिल रही है। जहांगीरपुरी इलाका, दिल्ली का इलाका, सैंतीस साल की महिला जिसकी हत्या कर दी गई, घर में घुसकर उसे गोली मार दी गई। नाबालिग का मृतक महिला की बेटी से अफेयर था, जिसका विरोध मृतक महिला कर रही थी और वो लड़की से मिल नहीं पा रहा था। इसी को देखते हुए उसने सीधे महिला का ही मर्डर कर दिया। दिल्ली में एक महिला को उसी के घर में घुसकर नाबालिग ने गोली मारकर हत्या की वारदात को अंजाम दिया है। और हत्या इसलिए की गई क्योंकि आरोपी नाबालिग का मृतक महिला की बेटी के साथ अफेयर था, जिसका विरोध मृतक महिला लगातार कर रही थी और वो लड़की से मिल नहीं पा रहा था, इसलिए उसने महिला को ही मौत की नींद सुला दिया। और आगे बढ़ते हुए ब्रू समुदाय ने पहली बार वोटिंग की है। पहली बार लोकसभा चुनाव में मतदान किया। ब्रू समुदाय के सत्रह हजार पांच सौ चौबीस वोटर्स हैं। दो हज़ार बीस के राहत शिविरों में ब्रू समुदाय के लोग रहा करते थे। तो देखिए, ये बड़ी जानकारी है ब्रू समुदाय को लेकर। ये बड़ी जानकारी है कि ब्रू समुदाय ने इस बार वोटिंग की है और दो हज़ार बीस तक ये लोग राहत शिविर में रहा करते थे। त्रिपुरा में पहली बार ब्रू मतदाता जो है उन्होंने अपना वोट कास्ट किया है और चुनाव आयोग ने तस्वीरें भी शेयर की हैं। पहली बार त्रिपुरा में नए बसे ब्रू मतदाताओं ने लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के दूसरे चरण के लिए अपने मताधिकार का प्रयोग किया। इससे पहले उन्होंने पिछले साल मार्च में विधानसभा चुनाव में मतदान किया था। ब्रू प्रवासी जो दो हज़ार बीस तक उत्तरी त्रिपुरा जिले के छह राहत शिविरों में रह रहे थे, उन्हें अब राज्य भर में बारह स्थानों पर स्थायी ठिकाना मिल चुका है। त्रिपुरा में दूसरे चरण के मतदान के लिए सुबह से ही ब्रू समुदाय के पात्र मतदाता बड़ी संख्या में मतदान केंद्रों पर पहुंचे भी। देखिए, गोमती जिले के अंतर्गत तीर्थमुख क्षेत्र के गोइनांग पारा मतदान केंद्र पर सैकड़ों ब्रू मतदाताओं ने वोट डाला। वोट डालने के बाद उन्होंने बातचीत भी की। उन्होंने बताया कि किस तरीके से वो अब अपने मुद्दों को लेकर वोट कास्ट करने के लिए जा रहे हैं। सत्रह हजार पांच सौ चौबीस वोटर्स हैं ब्रू समुदाय के। दो हज़ार बीस तक ये लोग राहत शिविर में रहा करते थे। पहली बार लोकसभा चुनाव में उन्होंने वोट कास्ट किया। इससे पहले विधानसभा चुनाव में वोट कास्ट किया था।
चलिए और अब आगे बढ़ेंगे, एक और बड़ी खबर आपको इसी बीच बताएंगे। नौ ट्रेनें रद्द होने से मतदान नहीं कर सके लोग, बड़ी संख्या में मतदान नहीं कर सके जो लोग हैं। असम के सिलचर और करीमगंज के ये वोटर्स थे। मालगाड़ी पलटने की वजह से ट्रेनें रद्द हुई हैं। तो ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं। कुल मिलाकर छह ट्रेनें रद्द कर दी गई थी। आ, करीमगंज के सिलचर और बदरपुर जाने वाली मार्ग पर यात्रा की कुल ऐसी छह ट्रेनें थी जिनको रद्द कर दिया गया। तो इससे यात्रियों को बड़ा झटका लगा। नौ ट्रेनें रद्द कर दी गई, जिस बड़ी संख्या में जो लोग थे, जो मतदाता थे, वो प्रभावित हुए हैं। इसके अलावा गुरुवार की रात से चली सात अन्य ट्रेनों को भी बीच में ही टर्मिनेट कर दिया गया। आपको बता दें, असम की मुख्य रूप से बंगाली भाषी बराक घाटी की दो लोकसभा सीट सिलचर और करीमगंज, इनमें शुक्रवार को यानी कि कल मतदान हो रहा था। और ऐसे में बड़ी संख्या में मतदाता, कहीं काम कोई करता है, कोई कहीं पढ़ता है, और ऐसे में वो घर नहीं पहुंच पाए और मतदान का प्रयोग नहीं कर सके।
आगे बढ़ते हैं और अगली खबर आपको बताते हैं। चार धाम यात्रा में सारे रिकॉर्ड टूटेंगे। पंद्रह लाख से ज्यादा यात्रियों ने पंजीकरण करवाया। हेमकुंड साहिब के लिए पंद्रह लाख छियासठ हजार आठ सौ सड़सठ लोगों ने पंजीकरण फिलहाल करवाया है। तो चार धाम यात्रा को लेकर इस बार फिर से श्रद्धालुओं की तरफ से जो पंजीकरण कराया जा रहा है उसके मुताबिक, क्योंकि आंकड़े अब फिलहाल सामने आ चुके हैं और लगातार लोग पंजीकरण करवा भी रहे हैं, उससे ये समझा जा सकता है कि इस बार चार धाम यात्रा में सारे रिकॉर्ड टूटते हुए नजर आएंगे, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हम देख देख पाएंगे। और खबरें सामने आने वाली है कि जो श्रद्धालु है वो चार धाम यात्रा करने वाले हैं। हम लगातार देख भी रहे हैं पूजा, इससे पहले मैं खबर पढ़ भी रही थी कि वैष्णो देवी यात्रा जिन लोगों को करनी पड़ती थी अब तक वो सीढ़ियाँ चढ़कर जाते थे, लेकिन अब वहाँ पर एस्केलेटर्स की सुविधा जो है वो लोगों को दी जाएगी। तो इसी तरह से हम लगातार ये देख रहे हैं कि चार धाम यात्रा जो जितने भी स्थल है उनको लगातार वहाँ पर हम देख रहे हैं कि व्यवस्था ज़्यादा बेटर की जा रही है ताकि श्रद्धालु वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुँच सके।
जाहिर तौर पर लोगों की जो तादाद है उसमें भी इजाफा हुआ है। उत्तराखंड की देखिए चारधाम यात्रा की बात करें तो दस मई दो हज़ार चौबीस से शुरू हो रही है और क्योंकि रजिस्ट्रेशन होता है पहले से, तो जो रजिस्ट्रेशन है उसी के आधार पर एक अनुमान लगाया जा रहा है कि पंद्रह लाख से ज़्यादा यात्री जब अपना पंजीकरण करा चुके हैं तो उसका मतलब ये तय है कि चारधाम यात्रा में इस बार रिकॉर्ड टूटने वाला है। रंजना,
बढ़ते खबरों में आगे और अगली बड़ी खबर आपको बताते चले, गुजरात से मोरबी हादसा, जहां पीड़ितों को अब मुआवजा मिलेगा। कंपनी मुआवजा देने को राजी हो चुकी है। कलेक्टर ने हर महीने बारह हजार मुआवजा देने का सुझाव दिया था और हादसे में आपको याद होगा एक सौ पैंतीस लोगों की जान गई थी। तो गुजरात के मोरबी में तीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को एक भीषण हादसा हुआ था, जिसमें एक सस्पेंशन जो ब्रिज है वो गिर गया था और इस हादसे में एक सौ पैंतीस लोगों की जान चली गई थी। अब देखिए, डी एम ने हर महीने बारह हजार देने का सुझाव दिया था और इस हादसे में जो एक सौ पैंतीस लोगों की जान गई थी, मोरबी हादसा पीड़ितों को अब मुआवजा मिलेगा। ब्रिज टूटने से यह हादसा हुआ था और कंपनी मुआवजा देने को अब राजी हो गई है।
फाइनली देखिए लोग किस तरीके से, आपको याद होगा कि छोटे छोटे बच्चों की मौत हुई थी, एक सौ पैंतीस लोगों की जान चली गई थी, बेहद दर्दनाक वो हादसा था।
चार फीसदी से ज्यादा उनमें इजाफा हुआ है। तो वोटर लिस्ट का जिक्र यहां पर हम कर रहे हैं, जहां पर दिल्ली का युवाओं की संख्या इसमें घटी है, लेकिन कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो सात लाख मतदाता बढ़े हैं और जिसमें पचास साल की पार वाले आयु की में जो मतदाता उनमें भी वृद्धि हुई है, लेकिन युवाओं की संख्या इसमें घटी है।
आगे बढ़ते हैं, सूरत कांग्रेस प्रत्याशी पार्टी से निलंबित, ये खबर भी आज अखबारों में है। नीलेश कुंभकर्णी पार्टी से निलंबित हुए, छह साल के लिए पार्टी ने उनको फिलहाल निलंबित कर दिया है, निष्कासित किया है। पार्टी की नोटिस का वो आ, नहीं दे सके जवाब, इसी को लेकर उन पर एक्शन फिलहाल लिया गया है।
बढ़ते हैं खबरों में आगे और अगली बड़ी खबर, कांग्रेस की मांग, मणिपुर के कुछ बूथ पर रीपोलिंग हो। कहा ई वी एम और वी वी पैट तोड़े गए, बूथ कैप्चरिंग हुई, जबरन वोट भी डाले गए। ये आरोप लगाते हुए फिर से रीपोलिंग की मांग कांग्रेस की तरफ से की गई है। बड़ी जानकारी आपको दे रहे, मणिपुर के कुछ बूथ पर रीपोलिंग हो, कहा ई वी एम और वी वी पैट को लेकर आरोप लगाया गया, बूथ कैप्चरिंग हुई, जबरन वोट डलवाए गए और ई वी एम वी वी पैट तोड़े गए हैं। ये पूरी जानकारी सामने आई। पूजा,
देखिए मणिपुर में मतदान की प्रक्रिया हुई और ऐसे में मतदान की प्रक्रिया को लेकर ही कांग्रेस ये आरोप लगा रही है कि वहां पर बूथ कैप्चरिंग हुई है, क्योंकि खबर ये आई थी कि वहां पर अब ई वी एम तोड़ दी गई या फिर इस तरह की कुछ कोशिशें हुई, इस तरह की तमाम खबरें आई थी। और जिसके बाद अब कांग्रेस कह रही है कि वहां पर रीपोलिंग होनी चाहिए क्योंकि वहां पर बूथ कैप्चरिंग हुई है और कहा कि ई वी एम और वी वी पैट वहां पर तोड़े गए हैं। तो जैसा देखिए जिक्र किया कि वहां पर यह खबर आ रही थी कि जो ई वी एम है वो तोड़ी गई है, वी वी पैट जो है वो तोड़े गए हैं और इस कारण से अब कांग्रेस कह रही है कि वहां पर रीपोलिंग होनी चाहिए। आगे बढ़ रहे हैं, लोकसभा चुनाव के बीच लालू यादव को तगड़ा झटका लगा है, बुरी तरह से कोर्ट के फेर में फंस गए हैं बाहुबली कैंडिडेट। वैशाली सीट से आर जे डी प्रत्याशी हैं मुन्ना शुक्ला। मुन्ना शुक्ला की अग्रिम जमानत याचिका खारिज हो गई है। मुन्ना शुक्ला पर जमीन कब्जाने के आरोप हैं और अब उनकी जो अग्रिम जमानत याचिका है वो खारिज हो गई है। तो लोकसभा चुनाव के बीच में लालू यादव को एक तगड़ा झटका लगा है। वैशाली सीट से आर जे डी के प्रत्याशी हैं मुन्ना शुक्ला, जिन पर जमीन कब्जाने का आरोप लगा हुआ है और मुन्ना शुक्ला की जो अग्रिम जमानत थी, जो अग्रिम जमानत याचिका थी वो खारिज हो गई है। वैशाली सीट से प्रत्याशी हैं, आर जे डी प्रत्याशी हैं मुन्ना शुक्ला, जिन पर जमीन कब्जाने के आरोप, उन्होंने अग्रिम जमानत की याचिका दी थी लेकिन वो खारिज हो गई और इसीलिए इसको एक बड़ा झटका माना जा रहा है।
और अब इस बीच एक और बड़ी खबर आपको बताएंगे। सलमान खान के घर के बाहर फायरिंग का ये मामला है। लॉरेंस के भाई अनमोल के खिलाफ लुकआउट सर्कुलर जारी हो गया है। तो इस पूरे मामले में लगातार कार्रवाई बढ़ रही है। अनमोल बिश्नोई के खिलाफ ये सर्कुलर जारी हुआ है, लुकआउट सर्कुलर जारी हुआ है। सलमान खान के घर पर आपको याद होगा घर के बाहर फायरिंग हुई थी। आ, दो शख्स बाइक पर सवार होकर आए थे। हालांकि तत्काल मुंबई क्राइम ब्रांच ने इसको अपने पूरे मामले को कब्जे में लिया। लगातार उसमें जांच हुई, दिल्ली तक इसकी जांच पहुंची।
आ, दिल्ली की पुलिस से भी इसमें सहयोग लिया गया और अब इसमें बड़ा अपडेट आया है। लॉरेंस के भाई के खिलाफ लुकआउट सर्कुलर जारी हुआ है, क्योंकि आ, जब फायरिंग हुई थी और तभी आ, फेसबुक पोस्ट के माध्यम से लॉरेंस बिश्नोई ने इस हमले की जिम्मेदारी भी ले ली थी। तो ये बड़ी जानकारी है। सलमान खान के घर पर घर के बाहर फायरिंग का ये पूरा मामला है। चौदह अप्रैल को ये घटना हुई थी। इस मामले में अनमोल और लॉरेंस को वांछित आरोप के रूप में नामित किया गया था, जिसमें पुलिस ने अब तक चार लोगों को फिलहाल गिरफ्तार कर लिया है। हमले के कुछ दिन के बाद मुंबई अपराध शाखा के द्वारा गिरफ्तार किए गए दो आरोपियों के अलावा पंजाब पुलिस ने भी दो आरोपियों की गिरफ्तारी की थी, जिनकी पहचान भी हो गई थी, सोनू कुमार बिश्नोई और अनुज कुमार थापन के रूप में, जिन्होंने अभिनेता के आवास गैलेक्सी अपार्टमेंट पर गोलीबारी में इस्तेमाल किए गए जो फायर आर्म्स थे वो उपलब्ध कराए थे। तो पुलिस इस पूरे मामले में बारीकी से लगातार जांच कर रही। मुंबई पुलिस ने एक अधिकारी ने इस मामले में ज्यादा जानकारी देते हुए ये बताया कि इस केस में पुलिस जेल में बंद गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई को हिरासत में ले सकती है, जो इस वक्त फिलहाल गुजरात की साबरमती जेल में बंद है। साथ ही पुलिस के खिलाफ पुलिस उसके खिलाफ महाराष्ट्र संगठित अपराध नियंत्रण अधिनियम ये लागू करने पर भी विचार कर रही है। दरअसल सलमान खान के घर पर फायरिंग होने के बाद लॉरेंस के छोटे भाई अनमोल बिश्नोई ने सोशल मीडिया पोस्ट शेयर करते हुए गोलीबारी की जिम्मेदारी ली थी और जांच में उसकी संलिप्तता भी पाई गई। इसके बाद मुंबई पुलिस ने एल ओ सी भी इसमें जारी किया। अनमोल और लॉरेंस बिश्नोई को इस मामले में वांछित आरोपी के रूप में नामजद किया गया है।
खबरों में चलिए आगे बढ़ते हैं और देखिए महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल में लू की आशंका है। तो मौसम को लेकर के हम आपको जानकारी दे रहे हैं कि दिल्ली में भी पारा जो है वो ज्यादा रहेगा, तापमान बढ़ता हुआ नजर आएगा। मौसम विभाग ने अलर्ट फिलहाल जारी किया है। इससे पहले हम जब लोकसभा चुनाव को लेकर सेकंड फेज को लेकर मतदान को लेकर चर्चा कर रहे थे तो सीधी सीधी बात पूजा ने भी ये कही थी कि कैसे ज़्यादा तापमान की वजह से, गर्मी ज़्यादा बढ़ने की वजह से लोग अपने घरों से बाहर निकलने की हिम्मत तक नहीं जुटा पाए, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि चुनाव में भी इसका असर पड़ रहा है। हालांकि फर्स्ट फेज में बहुत कम प्रतिशत था मतदान प्रतिशत, लेकिन सेकंड फेज में आते आते वो थोड़ा सा ठीक हुआ। और अब जब मौसम विभाग की तरफ से फिलहाल ये अलर्ट जारी किया गया है कि पश्चिम बंगाल हो गया आपका, महाराष्ट्र हो गया, फिर दिल्ली में भी खबर मिल रही है कि तापमान जो बढ़ता हुआ नजर आएगा, यानी कि सीधे गर्मी बढ़ेगी, लू बढ़ेगी, तो लोगों की मुश्किलें बढ़ने वाली है। लेकिन इसका असर हम कह सकते हैं कि चुनाव में एक बार फिर से देखने को मिल सकता है।
और बिल्कुल महिमा, आप तो बीते दिन ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रही थी, पोलिंग स्टेशन पर आप और पलक मौजूद थी, कैसी तस्वीरें थी उस दौरान?
तापमान हालांकि बहुत ज्यादा हर कहीं था, पानी की व्यवस्थाएं थी, लेकिन इसके बाद भी जो लोग हैं वो घरों से नहीं निकल रहे थे। लेकिन इसमें आ, कुछ अपवाद सीट भी हैं। दरअसल दो ऐसी सीट है जहां पर बयालीस डिग्री के बाद भी तिहत्तर फीसदी वोटिंग हुई, जिसमें असम की एक सीट है और मध्य प्रदेश की एक सीट है।
हम्म
असम की दर्रांग उदालगुरी सीट है जहां पर तिहत्तर फीसदी वोटिंग हुई है और मध्य प्रदेश की सबसे गर्म सीट खजुराहो, वहां पर भी इकसठ फीसदी मतदान हुआ है। तो कहीं पर तो हालांकि हाँ तो कहीं पर तो इस चढ़ते पारे का असर देखने को मिला है, वहां पर वोटर्स घरों से बाहर नहीं निकले।
काफी गर्म इलाका रहता है खजुराहो का।
लेकिन हाँ, सिर्फ दो सीटें ऐसी थी जहां पर बयालीस डिग्री के बाद भी तिहत्तर फीसदी वोटिंग हुई है।
यानी कि कुछ जगहों पर हम देख पा रहे हैं कि ज़्यादा अगर गर्मी है उसके बावजूद भी मतदाता निकल रहे हैं बाहर और अपने मत का प्रयोग करें, लेकिन कुछ जगहों पर मतदाता फिलहाल नहीं बढ़ पा रहे आगे, मतलब अपने घरों से बाहर नहीं निकल रहे हैं।
बिल्कुल, देखिए संबोधन के दौरान पी एम नरेंद्र मोदी ने भी जिक्र किया कि गर्मी है लेकिन आप सुबह सुबह पहले निकले, वोट कास्ट करें, और गर्मी का असर कहीं ना कहीं वोटिंग पर भी ज़रूर देखने को मिला क्योंकि गर्मी की वजह से लोग निकले नहीं। हालांकि मौसम विभाग की तरफ से देखिए हीट वेव को लेकर कई जगहों पर अलर्ट जारी किया गया है, कई राज्यों के लिए अलर्ट जारी किया गया है। बढ़ते खबरों में आके अब बात करते हैं तारक मेहता का उल्टा चश्मा के सोढ़ी लापता है। दिल्ली पुलिस ने तलाश अब शुरू कर दी है और आपको बताते चले कि मुंबई जाने को घर से निकले थे और फिर लापता बताए जा रहे हैं। दिल्ली के पालम थाने में मामला दर्ज हुआ है। इस पूरे मामले को लेकर तफ्तीश की जा रही है और पिता ने दर्ज कराया है मामला। तो ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं, जहां तारक मेहता का उल्टा चश्मा की जो सोढ़ी है वो लापता है और दिल्ली पुलिस ने इस पूरे मामले को लेकर तलाश शुरू कर दी है। मुंबई जाने को घर से निकले थे और उसके बाद से लापता बताए जा रहे हैं। हालांकि दिल्ली के पालम थाने में मामला दर्ज है, पिता ने दर्ज कराया मामला। पूजा।
देखिए बिल्कुल तारक मेहता के सोढ़ी, जिनको सभी जानते हैं और उन्हें पसंद भी करते हैं, खबर यह है कि वो गायब हैं, लापता हैं। और चलिए आगे बढ़ रहे हैं, अब बात होगी आम जन से जुड़े और मुद्दों की, जिसमें क्रिसिल रिपोर्ट का जिक्र करेंगे। सब्जियों की कीमतों में उछाल, ऊंची कीमतों से जून तक कोई राहत नहीं मिलने वाली है। सामान्य से ज्यादा तापमान बढ़ा रहा तो ये चुनौतियां रहने वाली हैं। सब्जियों की ऊंची कीमतों से जून तक नहीं मिलेगी राहत, सामान्य से अधिक तापमान बढ़ा रहा है इस वक्त चुनौतियां। रिपोर्ट में यह कहा गया कि दो हज़ार तेईस चौबीस की अगर बात करें तो खाद्य महंगाई बढ़ाने में सब्जियों का करीब तीस फीसद योगदान था, ये उनकी पंद्रह दशमलव पाँच फीसद की सामान्य हिस्सेदारी से ज़्यादा है। तो महंगाई को घटाने और बढ़ाने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं सब्जी, सब्जी के दाम। तो ऐसे में दो हज़ार चौबीस तक राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं है, जून दो हज़ार चौबीस तक कोई राहत नहीं मिलेगी। इसकी प्रमुख वजह है तापमान का सामान्य से ज़्यादा रहना, जो सब्जी उत्पादकों और उपभोक्ताओं के लिए चुनौतियों को बढ़ा रहा है। क्रिसिल की रिपोर्ट के मुताबिक मौसम के अनियमित पैटर्न और पर्यावरण संबंधी अन्य कारक सब्जियों की कीमतों को प्रभावित कर रहे हैं। इनकी जल्द खराब होने की प्रवृत्ति भी बफर स्टॉक बनाने और आयात जैसे विभिन्न उपायों के जरिए कीमतों को नीचे लाने के प्रयास को सीमित कर रही है। इसके अलावा देश में कोल्ड स्टोरेज जैसी जो पर्याप्त बुनियादी ढांचा सुविधाएं है, जब उसकी बात करते हैं तो आप जानते हैं कि वो ढांचा अभी भी हमारे देश के लिए पर्याप्त नहीं है। और ऐसे में उसको उसके जरिए भी, क्योंकि देखिए क्या क्या होगा अगर सब्जियां खराब हो रही हैं, क्योंकि तापमान इतना तेज़ी से बढ़ेगा तो आमतौर पर सब्जियां सड़ने लगती हैं, तो ऐसे में कोल्ड स्टोरेज की आवश्यकता होती है। और अभी जो कोल्ड स्टोरेज का एक इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर हम बात करते हैं तो वो उतना पर्याप्त नहीं है। तो ऐसे में जाहिर तौर पर आने वाले दिनों में यानी जून के महीने तक तो कम से कम आपको कोई राहत नहीं मिलने वाली है और ये जो खाद्य महंगाई है वो बढ़ने वाली है। क्रिसिल की रिपोर्ट इसी बात का जिक्र करती है कि ये जो अनियमित इस वक्त मौसम है, जो तापमान है, इसी के कारण से सिचुएशन ऐसी है कि जून दो हज़ार चौबीस तक कोई राहत नहीं मिलने वाली है। आयात इससे प्रभावित होता है, दूसरा कोल्ड स्टोरेज की प्रॉपर व्यवस्था नहीं है, इस कारण से स्टोरेज नहीं हो पाता, तो फिर जो कीमत है उनको कंट्रोल कर पाना मुश्किल होता है और फिर उसका भार आमजन पर पड़ता है, महंगाई बढ़ती है, इकोनॉमी पर इसका प्रभाव पड़ता है, आम जनता की रसोई पर, उनके अपने बजट पर इसका प्रभाव पड़ता है। यानी आपको सब्जी महंगी मिलने वाली है। कम से कम जून दो हज़ार चौबीस तक तो कोई राहत नहीं है।
चलिए और अब आगे बढ़ेंगे। बड़ा सवाल क्या है कि भारत में बंद हो जाएगा व्हाट्सएप? क्यों ये सवाल उठ रहा है? क्योंकि व्हाट्सएप ने दिल्ली हाईकोर्ट से कहा है दबाव बनाया गया तो भारत छोड़ देंगे, यूजर्स के मैसेज की जानकारी नहीं दे सकते हैं, नए I T नियमों का विरोध कर रही है कंपनी। और इसी के बाद से ये सवाल लगातार खड़ा होने लगा है कि क्या सच में भारत में व्हाट्सएप बंद हो जाएगा, क्योंकि ये कहा गया कि नए I T नियमों का विरोध किया जा रहा है। व्हाट्सएप ने दिल्ली हाईकोर्ट से ये साफ साफ कह दिया है कि अगर ज्यादा दबाव बनाया जाएगा तो भारत में इसे हम बैन कर देंगे।
आगे बढ़ते हैं, सुप्रीम कोर्ट का गुजरात हाईकोर्ट रजिस्ट्री से सवाल क्या है वो आपको बताते हैं। क्या चयन प्रक्रिया अपनाई है? अड़सठ न्यायिक अधिकारियों की पदोन्नति का यह पूरा मामला है जिसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने हाईकोर्ट से सवाल पूछा। सुप्रीम कोर्ट ने अट्ठाईस अप्रैल तक जवाब दाखिल करने के लिए भी फिलहाल बोला है और अब याचिका पर उनतीस अप्रैल को दोबारा से इस पूरे मामले पर सुनवाई होने वाली है। आगे बढ़ते हैं
मलेरिया से लड़ने के लिए आगे आए भारत ब्रिटेन और अफ्रीकी देशों की मदद कर रहे भारत ब्रिटेन। साठ लाख बच्चों का टीकाकरण होगा। अफ्रीका में साठ लाख बच्चों का टीकाकरण होगा और दो टीकों का पहला रोल आउट भी शुरू करेंगे तीन देश। तो देखिए बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, जहां मलेरिया से लड़ने के लिए भारत और ब्रिटेन आगे आए हैं। दो टीकों का पहला रोल आउट शुरू होगा और अफ्रीकी देशों की मदद कर रहे हैं भारत और ब्रिटेन।
चलिए आगे बढ़ते हैं। भोजशाला से खबर है जहां पर खुदाई में एक खंडित प्रतिमा मिली है। हिंदू पक्ष ने किया सनातन से जुड़े होने का दावा। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा सर्वे का काम लगातार जारी है। तो भोजशाला में एक खंडित प्रतिमा मिली है। इसी खंडित प्रतिमा को हिंदू पक्ष सनातन से जोड़ने की बात कर रहा है। ए एस I द्वारा जो सर्वे का काम है वो लगातार जारी है।
और चलिए खबरों में आगे बढ़ते दो हज़ार पच्चीस से सी बी एस ई में नए बदलाव, एक साल में दो बार बोर्ड की परीक्षा होगी और नया कैलेंडर तैयार इसको लेकर किया जाएगा। शिक्षा मंत्रालय ने सी बी एस ई से इसको तैयार करने के लिए फिलहाल कहा है। अगले महीने मीटिंग बुलाई गई है। दो हज़ार पच्चीस से सी बी एस ई में अब नए बदलाव दिखाई देंगे। अगले महीने इसको लेकर मीटिंग बुलाई गई है और एक साल में सबसे बड़ी बात कि बोर्ड की परीक्षाएं जो साल में अब तक एक बार होती थी, वो बोर्ड की परीक्षाएं दो बार होते हुए नजर आएगी।
देखिए बिल्कुल शिक्षा मंत्रालय ने केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से दो हज़ार पच्चीस छब्बीस शैक्षणिक सत्र से साल में दो बार बोर्ड परीक्षा आयोजित करने के संबंध में व्यवस्था का तैयारी करने के लिए कहा है। ये जो नई व्यवस्था होगी इसके अंदर दो सेमेस्टर होंगे। अभी तक बोर्ड की परीक्षा सीधे जो मार्च के महीने में या फरवरी से समटाइम जो एग्जाम शुरू होते हैं सीधे एक बार एग्जाम होते हैं, लेकिन क्योंकि बच्चों के ऊपर पढ़ाई का बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है और शिक्षा महकमा लगातार इस विषय को लेकर बातचीत कर रहा है, इस पर काम कर रहा है, सिलेबस में काफ़ी सारे चेंजेस हुए हैं। अब ऐसे में खबर यह है कि दो सेमेस्टर्स में बोर्ड के एग्जाम होंगे ताकि जो बच्चे हैं उन पर प्रेशर ना पड़े और बच्चों को बेहतर परफॉर्म करने का मौका भी मिले। रंजना।
बढ़ते हैं खबरों में आगे। कैलिफोर्निया में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। बड़ी खबर आपको बता रहे, कार दुर्घटना में मलयाली परिवार के चार सदस्यों की दर्दनाक मौत हो गई है। तो एक ही परिवार के चार लोगों की दर्दनाक मौत, केरल का रहने वाला था परिवार। कैलिफोर्निया से ये बड़ी जानकारी, जहां तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला, एक ही परिवार के चार लोगों की दर्दनाक मौत की खबर है। तो सभी परिवार के लोग केरल के रहने वाले थे और इन चारों की दर्दनाक मौत हो गई है। तो कैलिफोर्निया में तेज रफ्तार का कहर और इस हादसे में एक ही परिवार के चार लोगों की दर्दनाक मौत।
और चलिए आगे बढ़ रहे हैं। विजय माल्या को लेकर एक अपडेट है। फ्रांस के जरिए वापस लाने की तैयारी है। दावा यह है कि भारत ने बगैर शर्त के प्रत्यर्पण मांगा है। माल्या की वहां पर भी तीन सौ तेरह करोड़ की संपत्ति है। और देखिए ये खबर अभी भी हम बता रहे थे आपको विजय माल्या को वापस लाने की क्योंकि तैयारियां की जा रही हैं। और एक ही बड़ा सवाल बना हुआ था कि विजय माल्या वापस कब आएगा, क्योंकि यहाँ पर वो आरोपी है और उसी विजय माल्या को बार बार वापस लाने की कोशिश है, क्योंकि ये आरोप लगते रहे कि विजय माल्या को भागने में समर्थन हुआ, उसको सहयोग किया गया, विजय माल्या कब वापस आएगा। अब आखिरकार विजय माल्या को वापस लाने की तैयारी हो रही है और विजय माल्या को फ्रांस से वाप, के जरिए वापस लाया जाएगा। तीन सौ तेरह करोड़ की उसकी प्रॉपर्टी भी बगैर शर्त के प्रत्यर्पण की बात अभी की जा रही है।